मुस्मिल अरुक्मान रहिए, हमारे इस वीडियो में हम गुड़ अना हैरेस ट्राइंग टेस्ट के बारे में आर सिखेंगे कि मैनूल से हम इसे किस तरह से इंटरप्रेट कर सकते हैं कर वो कौन सी इंस्ट्रक्शन से हैं जो हमने अपने अपने एप्लिकेंट को या सब्जेक्ट को देनी है इस टेस्ट को अटेम्ट करने के लिए इस के मतलग एक हमारी इसे कंड़क्ट कराते हैं तो आपको किन चीज़ों का खयाल रखना चाहिए और इसके बाद अगर आप इसकी मैंवल से इंटर्पेटेशन करते हैं तो को आपके लिए किस तरह सी फाइदा मन दो सब्सक्राइब एक चीज़ से जिम्रे में मैं लास मन आप से मैंशन कर दूँ कि एकशली यह इंटर्लेक्ट्टल मेचॉरिटी फाइंड आउट करने के लिए या मैयर करने के लिए डवेलप किया गया है और ज्यादा तर हम इस ते फाइव यर्स से फिप्टीन जियर्स तक की एज के चिर्ट के लिए बनाई गई है आपने जो सबसे पहले बात इंपोर्टन है जो आपने अपने सब्जेक्ट को या अप्लिकेंट को या पार्टिसपेंट को देनी है हुई है कि उसको एक कमपोटेबल जगे पे बिठा दे थोड़ा सा नंबा टेस्ट तो जरूरी है कि बच्चा कमप के लिए है जो टेस्ट के इस्तमाल के लिए है यहां से आपने उसको ओफर करने है बेजिस जहना पर पर्सन में परफॉर्म करना है हिरायात इसकी महत ही सादा सी है कि आपने जो भी अप्लिकेंट है उसको कमफर्टेबली बिठाना है और उसको एक लेड पैंसल देनी है जो इसके बाद जो 2nd picture है वो एक female की या एक women की बनानी है और 3rd picture उसने अपनी से की बनानी है कहने का मतर यह है कि आपका जो एप्लिकेंट है वो male भी हो सकता है और female भी हो सकती है दोनू सूटों में जो man and women की picture है यह तो compulsory है और 3rd picture जो आपनी self की बनाएगा वो बिपेंड करे कि इसका अपना जेंडर क्या है उसके एकॉर्डंग को यहां विक्चर ट्रॉ कर लेगा अब क्योंकि यह बच्चों के साथ आप टेस्ट कर रहे होंगे तो एक बहुत ही नाचरल सी बात है कि आपसे पारे में क्वेस्टिन्स कुछेंगे कि अबनानी है कैसा हो मेल कैसा हो फीमेल कैसी हो तो जितने भी आपसे सवालाग कुछते हैं तो आपने उनके सवालाग के जवाबाद देने के बजाए उन्हें इंकरेज रिख करना है कि इसका कोई भी सही या गलत ड्रॉइंग का पैटर्म नहीं है जो आपको अच्छा लगत या जो आप समझते हैं कि एक मैं की ट्रॉइंग कैसी होनी चाहिए या भूलादे या एक विमन की ट्रॉइंग कैसी होनी चाहिए आप बनादे आपने खुद से उसके सवालाद को जवाब नहीं देना बजहें उसकी यह है कि अधर आप उसको जवाब आग देंगे तो इक ना भी अप्लिकेंट अपनी मर्जी से टाइम लेना चाहिए जितना वो कमफटेवनी इन पिक्चर को बनाना चाहिए आपकी तरफ से अप्रिशेट होना चाहिए जब वो यह पिक्चर तीनों कम्प्लीट कर लेता है तो इसके बाद अब आप में एक्चरी इंटर्पेटेशन करनी है इन पिक्चर्स की इस मैंवल की वागत से वैसे तो अगर आप यह थौरू यह पढ़ें तिया के लिए बहुत थैंपल होगा लेकिन हम इसको अभी इसके बाद जो आपके पास फाइनल फॉर्म में यह पॉर्म आजाता है तो वो क्यासा होगा यह जाहिर इसका फर्स्ट पेश है जो ज्यावत तर साइकोप्टेशन ही थेलब कर रहा होता है इसके बाद यह आपके पास एक पिक्चर जो है मेल की मौजूत है यह जो यह लास्ट पे है यह उस एप्लिकेंट की अपनी सेल्फ की ड्रॉइंग है जो उसमें को बनाई है तो यह तीनों आपके पास ड्रॉइंग इस फॉर्म में आ जाएंगे अब आपने क्या करना है कि वन बाई बन मैनुर की मदद से इसकी यहां पे स्कोरिंग करनी है अब स्कोरि आपको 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 आपक For example, number one पे है head present मतलब इसका क्या है जो description में मौझूद है कि आपने इन इस description को पढ़ना है अगर आपको लगता है कि head की presence के लिए ये जो description मौझूद है वो आपकी drawing फुल्फिल कर रही है तो ऐसी सूरत में यहाँ पे जो one का sign है आपने उसके साथ plus लगा देना है plus का मतलब है कि जिस feature को आप interpret कर रहे हैं value कर रहे हैं अगर वो feature उसी अंदास में मौझूद है जैसा कि description में दिया गया है तो आप उस number को credit कर देंगे credit करने के लिए आप plus का sign यूज़ करते हैं और अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई ऐसा feature है जिसको कि description के according drawing पे उस तरह इंकॉर्परेट नहीं किया तो हम उसे non credit करतेंगे और non credit करने का तरीका ही का क्या होगा कि उस point के आगे आप zero place करतें जिसका मतलब है आप उसको non credit कर रहें तो यहां के लिए भी है तो यहां के लिए भी helpful होगी जो eight point के उसके सामने zero लिखा हुआ है यानि जो eight point है वो क्या है eye detail glance full face the eyes obviously glancing there must be no conversion or divergence of two people's either horizontally or vertically कि आपको मकमल तोर पे उन्होंने बताया हुआ है कि किस तरह से eyes में glancing जो है किस तरह होने चाहिए कि वो ना converge करे ना divergence करे बलके वो horizontally या vertically उनकी जो direction है वो उस पे obvious होने चाहिए और अगर हम यहां देखते हैं तो हमें नजर ही आता है कि दोनों जो people's हैं उनकी direction हमें seen नहीं आती इसका मतलब है कि जो description थी fulfillment होती में नहीं नजर आती जिस हुझा से हम इसे zero credit कर देंगे इस तरह से one by one आपने हर number पे जो भी एक feature मौजूद है उसको मुकमल तौर पे thoroughly study करना है और अपरी picture के साथ उसको tally करना है अगर वो as it is मौजूद है तो credit करना है अगर मौजूद नहीं है तो उसको not credit कर देना है अगर आप देखें तो यह आपके पास 73 points है जो mail figure के लिए आपने fulfill करना है जब आप इसको complete कर लेते हैं तो फिर आप next drawing की तरफ move करते हैं जो के woman की है woman की drawing के लिए आपके पास जो description मौजूद है वो page number 276 रही है बिल्कुल जिस तरह से आप में mail picture के each and every feature को consider किया और उसको detail में देखा कि क्या description required है विल्कुल इसी तरह female picture की भी side descriptions मौजूद है definitely आपको यहाँ point same लग रही है लेकिन उसमे थोड़ी सी difference है gender wise differentiation मौजूद है और एक और अहम बात कि total points male picture के लिए 73 है जबके female picture के लिए 71 points पे आपने rating करनी होगी इसमें भी one by one आपने हर एक feature को tally करना है guideline से और जब जिन जिन features की complete orientation मौजूद है उसको आपने plus के sign के साथ credit करना है और जो incomplete है उनको zero के साथ non credit कर देना है और उसके बाद आपने क्या करना है कि इन plus के sign को सिरफ count करना है जो zero है वो count नहीं होगा तो आपने plus के sign को count करना है जितना total credit बनता है वो यहां bottom पे जो raw score लिखाव है इसके सामने आपने place कर देना है दोनों pictures के साथ आपने इसी तरह से करना है Lastly फिर जो person ने अपनी self drawing बनाई भी है उसे आपने consider करना है यहां आप देखेंगे कि आपके पस total 73 points मौझूद है लेकिन जब वो male participant है इस test को attempt करने वाला तो definitely उसके लिए 73 points utilize होंगे क्यूंकि guidelines आप उसके लिए भी यही use करेंगे Self के picture के लिए भी आप यही दोनो guidelines use करेंगे अगर आपका participant male है तो आप male वाली guidelines use करेंगे अगर female है तो आप female वाली guidelines use करेंगे और उसमें उसी तरह से आप judge कर रहे होंगे जैसे आपने पहली picture में किया है credit भी उसी तरह से दे रहे होंगे और non credit भी उसी तरह से कर रहे होंगे बस फर्क सिरफ यह होगा कि अगर female है तो उसकी 71 points पे आप evaluation कर रहे होंगे अगर आप इसके अंदर proficiency हासिल कर लेते हैं, आप इसको quickly इन तमाम चीज़ों को go through कर लेते हैं और with practice आपकी fingertips पे हो जाती है, तो इस manual में इसकी एक short key भी दी गई है, जिसमें के जल्दी से आप इन points को pick up कर सकते हो, और इसकी basis पे पर दर इसकी evaluation कर सकते हो, और वो page number 275 पे है, यहां इसके आप short key देख सकते हैं, 294 पे आपके पास इसकी एक short key available है, यहां देख सकते हैं कि यहां सिरफ आपको जो different body parts हैं या features हैं, सिरफ उनीकी detail दी गई हैं, उनके साथ description देनी है, अगर आप समझते हैं कि आपकी command हो गई है, तो आप इस page को use कर सकते हैं, और quickly आप credit या non credit कर सकते हैं in pictures को, अब इसके बाद जो further आपका process है वो आपने इस form को fill up करना है, इस form को fill up करने के लिए भी वैसे तो यह one of the simple test है, कि इसकी बहुत साथ डीडेल्स नहीं है, लेकिन आपने इसको करना क्या होगा कि सबसे पहले आपने drawing की according, जो आपने raw score calculate किये थे, man का raw score आपने यहां लिखते देना है, woman का raw score यहां लिखते देना है, और self का raw score यहां करते देना है, एक और animal कि जब आप यह दुन्नों drawings के raw score को लिख देते हैं, तो फिर आपने इसको average out भी करना है, इसको में आपको तोड़ा से एक इसका, इसकी sword age यह लिखते हूँ, आपके लिए असान हो जाएंगा कि आपने इसकी क्लेके कैसे चलना है, एक जासे अभी जिस case को हम देख रहे थे, उसमें man का total raw score था 37 और women का था 40 यानि 40 और उसके बाद self का score था 42 था, आपने इसको इस तरह से किया के इन दोनों का individual standard scores भी find out कर लिए और उसकी average आपने की उसका being standard score find out कर लिया, average score और percentile rank ये दोनों option मौझूद है, interpretation के लिए ये दोनों standardized courses में मौझूद है, लेकिन इस manual के अंदर थोड़ी सी shortcoming है, वो इस sense में है कि जो इसके percentile ranks है, वो कुछ areas के available हैं और कुछ के नहीं है, लेकिन standard scores जो है वो तमाम cases को cater करते हैं, तो this is a divisible, के instead of going for percentile rank, you have to go for your interpretation on the basis of standard scores, तो आप ज्यादा अच्छे अंदाज में उसको कर सकेंगे, इसके साथ bottom पे आप एक और इसका column देख रहे हैं, एक area देख रहे है, quality scale, ये भी ज्यादा developed form में नहीं है, इसमें भी हमें कुछ area में quality scale नजर आते हैं, जबके दूसरी area में quality scale missing है, तो इसमें भी situation यही होगी, कि instead कि आप इसको किसी case में consider कर रहे हों और किसी case में ना कर रहे हों, ज्यादा बेटर है कि आप quality scale को भी इसमें incorporate ना करें, बल्के standard score की basis पे आप इसकी interpretation कर सकते हैं, जब यहाँ पे आप इसको place कर देंगे तो उसके बाद फरतर जो आपने इसके standard score का table है, आपने उससे consult करना है, जो standard score का table है, वो आपके पास यहाँ module है, और score रिट्लाइस कर सकते हैं, कि जस तरह से तीन तरह की आपने इसमें drawings बनाएं थी, यहाँ उसी की detail यहाँ पे भी module थे कर आप देख सके, Drawing of a man by a boy, अगर एक लड़का एक male की drawing बनाता है तो उसके लिए आप यह standard score का table यूज़ करेंगे, यह continuity में आगे की तरफ चल रहा है क्योंकि जैसे मिन आपको शुरू में बताया था कि तीन साल से 15 साल की उमर तक के लिए आपके पास norms available है, तो यह raw score है जो आपके पास इस side पे vertically available है और horizontally आपके पास age ranges module है, आपने करना क्या होगा कि अगर एक male ने man की drawing बनाई है तो उसका जो raw score आया था आपने उस बच्चे की corresponding age के साथ उसे इस मौम में चेक कर लेगा है, जैसा कि अगर हम जिस case की बात कर रहे हैं, जिस को के भी हमने इसमें साल कूर किया है, इसकी को हम base बनाई हैं तो हमारी इसको समझना असाल हो जाएगा, actually यह जो drawing है यह female की थी not male, लेकिन हम suppose कर लेते हैं कि अगर यह male ही की drawing होती, तो हमारे पास 37 score था और 8 साल मिचे की उमरती, तो पिर हम यह कर रहे होते हैं कि इस 37 score को, you can see this is the 37, और इसको हम correspondingly देखरे होते 8 years में, तो यह आपके पास standard score आजाता है, इस standard score को आप यहां लेख देते, आप क्यूंकि यह table है by boy a man picture, और इसी तरह से आपके पास एक separate और table आएगा, जोके है man picture by girl, this one, और इसमें अगर आप देखें, आपके 37 score पे, अगर 8 सार बची की उमर है, तो आपके पास क्या एक standard score हासिर होता है, that is 110, और इसके according आप इसमें place कर रहे होंगे, इसी तरह से फटर कर आपके जो करना है वह यह है, कि जो next picture थी, women by boy, यहां पे भी आप raw score को consider करेंगे, और उस raw score के corresponding जो बच्चे के उमर थी, उस column में आप specific value को देखेंगे, जैसे यहां हमारे पास 40 raw score था, और 8 साल बच्चे की उमर थी, तो उसके according हमारे पास यह standard score आ जाता है, इस तरह फिर आप उसको average out करके अपने पास लिख सकते हैं, और इसी तरह self को भी आप indicate कर लेंगे, अब यहां जो समझने की बात है, जो आपके पास एक simple इसकी guideline है, कि इसमें average है 100, अगर आपके पास बच्चे की standard score 100 से above आता है, तो फिर हम भी कह सकते हैं, कि वह intellectual maturity में above average है, 100 से काम है, तो वह intellectual maturity में average से below है, जितना 100 से above जाएगा, हम उतना ही कह सकते हैं, कि that person, वो जो child है, जिसके हम भी test protect कर रहे हैं, उसकी mental maturity उतनी ही जादा होगी, जितना कि उसका standard score 100 से above आ रहा होगा, और wise versa, जितना काम आ रहा होगा, उतनी उसकी maturity less concealer की जाएगी है, This is a very simple kind of test, इसमें आपको कोई बहुत लबी detail की बहुत की जुरूदत नहीं है, बलकि इसमें आप simply, जो है वो intellectual maturity की value find out करेंगे, और उसको आप define करतेंगे, Thank you so much, अगर आपको कोई इसमें concern हो, question हो, तो आप हमें comment कर सकते हैं, जो आपको की बाएगी है, Thank you!